सब के साथ एक और नए वीडियो पर आज के इस वीडियो में आपको दिल्ली का वंडे बस टूर रहते हैं वह कंप्लीट टूर कराऊंगा यह हमनों का बस है और यह हमारे साथ भाईया है थोड़ा आप कुछ बताईए आपके ट्रेवल्स के बारे के दिल्ली के ट्राथिया मा यह लोकेशन का नाम के जहां बस रुकता है आके करोलबाग तो यह हम लोंका समने बस तो चलिया आपको पुरा आज दिल्ली का वंडे टूर में क्या-क्या गुमाते बस में पुरा टूर कराऊंगा तो चलिया स्टार्ट करते हैं तो चलिए जब तक बस सूट में आपको ऑ आपको यह एंट्री करने के बाद यह देखिए यहां हम लोगों ने सीट लिया है मेरावाला सीट यह है वैसे मैंने जो टिकेट बुक किया है यह मैंने मेक मैं ट्रिप से बुक किया था स्पॉंसर नीम एक मैं ट्रिप का बतारूम है वहां मैंको अच्छे मिल गया मैंको 300 रुपीज में पूरा दिल्ली कंप्लीट टूर का वीडियो मतलब कंप्लीट बस टूर मिल गया है मैंको तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और बढ़ते हैं देखते हैं सब से बहले को लो वैसे यह लोकेशन आपका होटेल ग्रांड प्लाजा है दिल्ली स्टेशन से जब आप निकलेंगे में स्टेशन से गेट नमबर प्लैट्वाम नमर वन साइट से पाहाडगन साइट से एकजिट करने के बाद सामने आपको फ्लाइवर दिखेगा उसके साथ साथ चलते आई आपको बतारा हुआ इस नहीं ब्ला मंदिर नाम दो है इस टैंपल को इस मंदिर को परवाया था हमार देश के बहुत ही फेमस उध्योग पदी है बल्देव दास बिला फैम्ले तैंपल परवाया था था इस टैंपल को गाटर्टन किया था इन्युग्रेशन बाए महारपागादी तब इसका नाम करण रॉट हुआ लक्षमी नारल एपन स्टार्टिंग किया 1938 में गंडिट हुआ 1948 में इंसाइड इस मोबाइल फोन कैमरा फोन नाट रॉट मंदिर के दिननर मोबाइल फोन कैमरा फोन ले जाना पाना है आउट्सेट में ग्लॉक्रूम है वहीं आप जमा करेंगे वापको टोकन दे देंगे चाल भी देंगे आ आपने क्रॉसिक्नर के मंदिर को देखने जाने हैं बिल्डा मंदिर इसे लक्ष्मि नारण मंदिर के नाम से भी जाना जाता है यह मंदिर भगवान विश्नु और मा लक्ष्मी को समर्पित है वैसे मंदिर में आपको भगवान शिव, प्रभुश्री गणेश, महाबली, बजरंगबली जैसे कई और अन्य भगवान की मूर्ति यहां आपको देखने को मिलेंगी मंदिर सुबे साड़ी चार बजे से दोपहर एक बजे तक फिर दोपहर धाई बजे से रात को नौ बजे तक खुला रहता है वैसे हैं मंदिर आपको डेली खुला हुआ मिलेगा इससे के साथ हम लोग अपने फर्स डेस्पिनेशन पहुँच चुके है यह है बिल्डर टेंपल और फ्लक्ष्मिन आरण मंदिर यहां आपका फोन अंदर अलाव नहीं है आप पोड़ो वीडियो अंदर क्लिक नहीं कर सकते बाहर आपको काउंटर मिल जाएगा प्री में टोकेन देख आप आपने फोन जमा रख सकते हैं जुदा रखने का भी आपको काउंटर वहीं पर मिल जाएगा अंदर आप मोबाइल कैमरा बैग यह सब कुछ भी नहीं ले जा सकते इलेक्ट्रोनिक आइटेम्स कुछ भी अलाव नहीं है इसका पहले नाम का विलेंडिंग हास्पिटल आपको मालू है इसका नाम कनवा टॉटर लां मानौर लोया थोस्पिटल आप जानते नहीं फूलने भी वह इनो फूलने भी जोंको शूट लगा था इंपे ले गया थे लाज करने के लिए आपको ओमैस्ट हो यह होाँ वार्ट के लाड़ा थे सलिए ओभर कवायओ बेरों आपको 50% दिस्कार्ण रिए वह चीज आपको 50% डिस्कार्ण बिलेगा एरिया एल्यावन स्टैच्व है गांधी डांधी मांधी आपरा गुजराग के साबर माति अश्रम से गया निगालागिया था बिकास्ट पेटिश और गॉर्मने टेक्स लगाई गया था नमग पे डेट इसर महात्पा गांदी आज़ो निगालागा था लावन स्टैट्यू गांदी माज दंटी आत्रा अब आपको मैं एक बेटिंग दिखाऊ हुआ नेवी अश्रम अशोख हॉल फई पर इंध हमार देश के राश्ट पवी इसके वर मार देश का घंडा लगावा है राश्र के दोज लगावा है तो फिलाल अभी हम अमारे नेक्स स्पॉट अशोख हॉल पहुंच चुके हैं यह देखिए यह है अशोख हॉल का नजारा शांदार सा सब्केशन कि अच्च सब्सक्राइब को एक्षच में देखिघ यह इ Dafür थे अच्छाना है विखे रश्पादियों तो गया ये इससाइड है उडांतर क्याई आट्रामाइबाद्रे पी को डिया विटाट यूव गांड़ के साथो प्राम इस्ट रिमिनिस्तर उफिस तो इसना फ्रेंट साइड और राश्पदियों गैपिटल अइंडिया टॉंटी श्थी पप्रिटे को प्रेट मार्ट स्टाट इस ओडर निवीज्चे चौक राश्पदियों वर्ल्ड पे सेकें नमर प्रता फ्रस्टम इस अमेरिका वाइट हूस तो अब हम राश्पदियों पहुंच चुके हैं याद मेरे सामने देख सकते हैं राश्पदि भवन प्रेसिडेंट अफ इंडिया का ओफिशल रेसिडेंस है यह अप्रोक्स 320 एककर्स में फैला हुआ है इस बिल्डिंग का निर्माण 1912 में शुरू हुआ था और 1929 में पूरा हुआ वैसे इस आर्किटेक्चर में आपको इंडियान और वेस्टरन स्टाइल के एक मिश्रंड देखने को मिलेगा फिलाल विए में इंडिया गेट कहुछने वाले हैं वह आप सामने देख सकते हैं इंडिया गेट अगर आप विल्चैर में आना चाहते हैं तो इस सेट बागी सीडियो सेड़ है और विल्चैर के लिए इस सेट से है रास्ता क्रोस कस्ते साथ आपको इंडिया गेट का नजारा देखने को मिल जाएगा हम लोग रास्ते के उस पार थे अभी सब्वे सो की इस पार आ चुके हैं इंडिया गेट एक युद्ध समारक मतलब वार मेमोरियल है जो की 42 मीटर्स उचा है इसे ब्रिटिश इंडियन आर्मी के उन 70,000 सैनिकों के सम्माल में बनाया गया था जिन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वार और थर्ड एंगलो अफगान वार में लड़ते लड़ते अपनी जान गवाई थी फिलाल अब भी हम इंडियागेट के सामने पहुँच चुके हैं यहां पीछे देख सकते हैं यहां आपको एप्रॉक्स 40 मिनिट्स का टाइम मिलेगा विजिट करने के लिए फर्स्ट का 10 मिनिट्स आप जो सामने आपको रास्ता दिखाए जहां परेड होता है वो देखने के लिए है और 30 मिनिट्स आपको इंडिविज्वल इंडियागेट के सामने आप आके फोटो डो क्लिक करवा सकते हैं अचली बहुत दिनों से बंद था यह हाली में फिर रेनोवेट होके इसको खोला गया है बीच में पहले एक अमर जवान जोज जलता था लेकिन अब उसको हटा दिया गया है और आप मेरे पीछे देख सकते इंडियागेट के नजारा इंडियागेट देखने के बाद आप म इस बीच में इसी रास्ते में मतलब 26 जनवर की दिन अगर आप आते हैं तो यहाँ आपको परेड एक्स्प्रियेंस करने को मिलेगा वैसे इंडियागेट और गेटवेफ इंडिया दोनों अलग है गेटवेफ इंडिया मुंबई में है उसके भी व्लॉग में अप्लूड क देखा होगा यह साइट से देखिए साइट से कुछ ऐसा दिखता है एक्छली मैं भी पहली बार देख रहा हूं साइट व्यू तो कुछ ऐसा दिखता है तो पिछे इंडिया गेट से आने के बाद अभी हम आगे आ चुके हैं यह नेताजी सुबाशेंदर भुष जी का कमप्लीट डीटेल्ड वीडियो आपको मेरी चैनल पे मिल जाएगा लिंक आई बटन और डेस्क्रिप्शन दोनों पे मिल जाएगा प्लीज जाके उसको भी जरूर चेकाउट कीजिएगा इसके बाद अभी हम लोंको लंच करने के लिए लाया गया है हर एक बस का अलग अलग होटेल में आपको ले जाते हैं अभी हमें अर्बन धाबा में लाया गया है लंच के लिए यहाँ खाने का प्राइस रिजनेबल है और टेस्ट बहुत ज़दा अच्छा है सो इसके साथ अभी हम एंट्री कर चूए कुटूब मिनार में अगर आप अफ्लेंट टिकेट लेते हैं तो इसका प्राइस आपको 40 रुपीज लेगेगा और अगर आप ऑनलाइन कटवा लेते तो 35 रुपीज पड़ेगा तो यह देखें एंट्री करने का उतकुछ ऐसा न किया गया था बट उस टाइम मैक्सिममम लोग घर में जगड़ करके आप उपर से सुसेट कर लेते थे तो इस वज़े से 1982 के बाद से कंप्लीट बंद हो गया है कुट मिनार के उपर में चाड़ना अभी आप उपर नीचे से इसका मजा ले सकते हैं ये सुबह साथ बज़े से शाम को नौ बज़े तक खुला रहता है यहां आपको कुट मिनार के साथ साथ वात उल इसलाम मस्जित लुहास तम्विया आइरन पिलर अलाई मिनार खिलजी का मगबरा और मदर्सा और अलाई दरवाज़ा देखने को मिलेगा वैसे कुट मिनार का भी डिटेल्ड वीडियो मेरे चैनल पर है लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिशन में मिल जाएगा प्लीज जाके उसको भी जरूर चकाउट कीजिएगा तो फिलाल अभी हम पहुँच चुके हैं लोटस टेंपल में एक्शली यहां बहुत लंबा लाइन रहता है तो जो अंदर जाने मना करते हैं अंदर बस एक हॉल टाइप का है बता रहे हैं बाहर आप नरसन करके नजार लेकर आ सकते हैं तो चलिए बढ़ता है भी लोटस ट इसके बाद आप पहुचेंगे लोटस टेंपल में लोटस टेंपल का निर्माण 1986 में पूरा हुआ इस मंदिर का डिजाइन कमल फूल मतलब लोटस से लिया गया है सो लोटस टेंपल के अंदर एक खाली बड़ा सा हॉल है वहां जिन्होंने बनाया तो उनका में उद्देश था दैट सब भगवान एक है तो वहां कोई भगवान का मूर्थी नहीं है आप सिंपली जाके वहां मेडिटेट करके अपने इस देप को याप जिनको मानते हैं उ यह मंदिर में 27 फ्री स्टेंडिंग मार्बल के पेटल्स है मतलब लोटस पेटल्स जैसे इनको डिजाइन किया गया है और इसको ऐसे एरेंज किया गया है यह 27 पेटल्स ऐसा लगए दाट 9 साइड्स के है यह मंदिर सुबा गर्मियों में 9 बज़े से शाम को 6 बज़े तक एवंग सर्दियों में सुबे 9 बज़े से शाम को 5 बज़े तक खुला रहता है यह मंदिर केवल मंडे मतलब सोमवार को बंद रहता है यहां किसी भी प्रकार का कोई भी इंट्रिफिस आपको नहीं लगेगा आपको बाहर जूता उतार के रखना पड़ता है एवंग यहां पक्तसद यूनिटी और इक्वालिटी को प्रोमोट करने के लिए है तो फिलाल टूर करते करते हैं हमारे ही बस में हमारे कुछ भाई लोंग भी है तो आपका नाम बताईए प्लीज मेरे नाम पारस है पारस आपको को नहीं है तो कहां से हैं आप लों मैं गुड़गाओं क अब आपका चेकिंग किया जाएगा चेकिंग करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे इस साइड है में गेट अंदर चेकिंग होने के बाद अजिए बाई अभी गुमने आए तो नाम बता दीजे आपका मेरा नाम मुमो सोगे मोहम्माद सुधों आरे वाँ तो कहां यहां के रहने वाले हमां आप देली जाब रहाओ तो कैसा लग रहे हैं गूम के आप दिली का है पास में तो अरे वाव वाव बड़ी आए लिया वैसे दिल्ली रहने लाएक जगा कैसा है यहां पर रहते हैं और यहां पर वेसे भी सब कुछ है ना इनिया गेट अभाई पुरा अरे विलोग मना आ रहा हूं वास आजा चलिए थैंक यूब यहां करने के बाद आपको ऐसे कुछ नजारा मिलेगा वैसे यहां एंट्री का कुछ फीज नहीं लगता है आपका फ्री एंट्री है यहां पर सामने पार्किंग की सुविदा भी है बहुत सारे गेट से सो अब कंफ्यूज ना हो जाए तो आप गेट नमबर याद रखिएगा आप आप कौन सागेट से एंट्री कर रहे है वैसे यहां आपको गांधी जी के अलावा और कई महान हस्तियों का समारक देखने को मिलेगा जैसे जवाहार लाल नहरू, लाल भाधुर शास्त्री, इंद्रा गांधी, राजीव गांधी, अटल बिहारी बाच्वा इत्यादी यहां एंट्री करने से पहले आपको अपने जुता उतार के रखना पड़ेगा, प्री सर्विस है और कोई टोकन होगन कुछ नहीं है, आपको जस्ट लाके जुता रख दे रहा है अंदर एक दम प्रशान सा महल है, बहुत खुबसूरत है, अंदर एक दम प्रशान चांट अंडर नहावा चल रहा है, वैसे भी शाम का टाइम हो चुका है इसलिए, और अच्छा लग रहा है हाँपे यह आपका सुबह 6 बज़े से शाम को 6 बज़े तक खुला रहता है, इबंग यहाँ किसी भी प्रकार का कोई भी एंट्रिफिस नहीं लगता, अंदर एबंग बाहर से रेकॉर्डिंग करना बिलकुल फ्री है और अलावड है बसे यहाँ आपको उपर में 4 और ऐसा कॉर्णर में चलने का रास्ता मिलेगा, आप चाते हैं तो उपर से भी यहाँ का नजारे का मज़ा ले सकते हैं चार और पंच्छांची मिलेंगे, फिरे की उपर में आप जो बॉडर दिख रहे हैं चार और, यहीं से आप उपर में भी एक्राउन चाहे तो ले सकते हैं वैसे आपको हर एक जगे का इंडिविजुल वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके प्लीज उसको भी चेक आउट कीजिएगा लिंक आपको डेस्क्रिप्चन और आई बटन पर भी मिल जाएगा वैसे आप चाहें तो दिल्ली डाइरिस नाम का जो प्लेडिस्ट है मेरे चैनल पर अब वहाँ चाके भी इसको जरूर चेक आउट कर सकते हैं तो चलिए इसी के साथ हमारा आज का टूर यहीं खतम होता है लास्ट आपका लाल किला है अगर आप चाहते तो यहां उतार के आसफास घूम सकते हैं वैसे भी लाल किला बंद हो चुका है चैवजे बंद हो जाता है और अभी साड़चे के होने जा रहा है सो अभी उतर के कोई मतलब लिए लाइट अंड शाउंड सो वैसे साथ वजे से हैं कल हमारे बस पुरा प्री टाइम है हम लाल किला कल गवर करेंगे वैसे यह है ट्रॉफिंग लोकेशन लाल किला इसके बाद अगर अगर चाहिए तो जहां से बस हमें पिक किया था पहाड गंज निव डेली रेल्वे स्ट्रेशन के सामने बस वहीं वापस द्रॉफ करेगा तो आप जहां चे उतर साथ को तूर के आज का तूर यहीं कतम करत तो चलिए आज की इस वीडियो कम यहीं कतम करता अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक कमेंट चे और सुस्क्रेब जरूर कीजिएगा ओके दन बबाए थेक्शे